नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे असाइनमेंट मार्क्स के बारे में और साथ में बात करेंगे जो स्टूडेंट प्रमोशन के लिए एलिजिबल हो चुके हैं और उनका मार्क्स अभी तक असाइनमेंट का मार्क्स अपडेट नहीं हुए हैं उसके बारे में। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं और ignou के स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम ग्रेड कार्ड के ऊपर चलते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि 5 फरवरी 2021 तक का ग्रेड कार्ड को अपडेट कर दिया गया है। तो आप अपना ग्रेड कार्ड को चेक कर सकते हैं। जो स्टूडेंट एमसीए के हैं उनका ग्रेड कार्ड अपडेट कर दिया गया है 5 फरवरी 2021 तक का। तो जो स्टूडेंट प्रमोशन के लिए एलिजिबल हुए थे तो आप अपना ग्रेड कार्ड को चेक कर लीजिए कि आपका ग्रेड कार्ड का मार्क्स अपडेट हुआ या नहीं हुआ। और साथ में बात करेंगे जो कि आप देख रहे हैं कि एमसीए वाले जो स्टूडेंट हैं उनका भी ग्रेड कार्ड का मार्क्स अपडेट कर दिया गया है। और आप यहां पर देख सकते हैं 5 फरवरी 2021 तक का ग्रेड कार्ड का मार्क्स अपडेट कर दिया है। तो आप यहां पर देख सकते हैं एमसीए के स्टूडेंट हो या फिर बीसीए के स्टूडेंट हो तो उन सब का ग्रेड कार्ड में मार्क्स अपडेट कर दिए गए हैं 5 फरवरी 2021 तक का। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये स्टूडेंट जो हैं ये बीसीए के स्टूडेंट हैं और इनका जो है सारे कम पेपर में कंप्लीट कंप्लीट दिखा रहा है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन पे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो सब्जेक्ट में नॉट कंप्लीट दिखा रहा है। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं M C A zero fifty three और M C A zero fifty four में इनका अभी तक कंप्लीट नहीं दिखा रहा है और सारे ग्रेड कार्ड जो है वो कंप्लीट दिखा रहा है। सो आप देख सकते हैं। इसके बाद देख रहे हैं कि आपका जो है ये एमसीए का एक और स्टूडेंट है, उनका भी ग्रेड कार्ड में मार्क्स अपडेट हुआ है। सो आप देख सकते हैं 5 फरवरी 2021 तक का। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इनका भी कंप्लीट कंप्लीट दिखा रहा है और कुछ कोर्स में कंप्लीट नॉट कंप्लीट दिखा रहा है। सो आप देख सकते हैं। तो आप अपना ग्रेड कार्ड का मार्क्स चेक कर सकते हैं, एमसीए का हो, बीसीए का हो या फिर अदर प्रोग्राम का है तो आप अपना ग्रेड कार्ड में मार्क्स चेक कर लीजिए। इसके बाद हम बात कर रहे हैं कि रीएवोल्यूशन रिजल्ट, जो कि आप देख सकते हैं कि रीएवोल्यूशन रिजल्ट का 6 फरवरी 2021 तक का अपडेट कर दिया गया है। तो जो भी स्टूडेंट रीएवोल्यूशन के हैं तो उनका भी उम्मीद है कि इस बार आपका जो है रीएवोल्यूशन का मार्क्स अपडेट कर दिया गया होगा, तो आप रीएवोल्यूशन का रिजल्ट को चेक कर लीजिए। तो ये सब वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर पसंद आया तो सभी स्टूडेंट के साथ शेयर करें जिन स्टूडेंट का ग्रेड कार्ड में मार्क्स अभी तक अपडेट नहीं हुए हैं और वो प्रमोशन के लिए एलिजिबल हो गए हैं। आपका हॉल टिकट में प्रमोशन के लिए आ गया है, एलिजिबल हो चुके हैं, तो आप ग्रेड कार्ड को चेक कर लीजिए। तो बस इस वीडियो में इतना ही।